सभी को नमस्कार स्वागत है आप सभी का साइन्स एंफन नाइन टैन चैनल पर जहां पर टीचर्स आपको दिल और दिमाग दुनों से पढ़ाते हैं और ओम्स लॉव एक ऐसा लॉव जो है तो बहुत असान लेकिन इसमें एक या दो तीन चीज़े ऐसी हैं जो बच्चे कोई कुछ नहीं सिर्फ कंसेप्ट के ओपर बात करने वाले और वह दो तीन बाते ध्यान देना बहुत जरूरी है अब सब बच्चे ओम्स लॉव के बारे में यह तो जानते हैं कि ओम्स लॉव क्या है बट फिर भी उसकी स्टेटमेंट में वह कुछ बाते भूल जाते हैं जैसे कि सबसे पहले at constant temperature and dimensions of conductor सबसे पहली बात तो आपको सबको याद होना चाहिए कि ओम्स लॉव जो है वो constant temperature और dimensions पे ही applicable है अगर आप temperature चेंज करते हो या dimensions को चेंज करते हो length, breath, height यह सब चेंज करते हो area of cross section चेंज करते हो तो ohm's law invalid हो जाता है तो ohm's law सिरफ valid है जब आपका constant temperature और dimensions हो उसके बाद भी at constant temperature and dimensions of conductor current flowing in the circuit, current flowing in the circuit is directly proportional to potential difference applied across its end potential difference applied across its end यानि यह तो आप सब जानते होंगे यार अब तक तो December आ गया है कि एक circuit में जितना जादा potential difference आप apply करेंगे current उतना जादा flow होगा जितना जादा current flow होगा potential उतना बनेगा यह statement गलत है यह कहना सही है कि जितना जादा potential difference आप apply करोगे, current उतना generate होगा potential difference generate नहीं हो रहा है आप apply कर रहे हो तो जितना जादा potential difference आप apply करते हो उतना जादा ही current जो है वो उसके अंदर flow होता है तो उस हिसाब से अगर बात करें तो V is proportional to I हो गया अब अगर मैं proportional का sign हटाके यहाँ पर constant लगाता हूँ तो वो constant आप सबको पता है R है अब इस R को लेके भी बहुत controversy है भाई क्या-क्या controversy है बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि R एक constant है ठीक है वो तो है लेकिन यह ऐसा constant है जो V और I के respect में constant है बट इस constant की value को भी हम change कर सकते हैं लेकिन हाँ अगर temperature और dimensions constant है तो R constant हो जाएगा R की value V और I पे depend नहीं करती यह दूसरा point है पहला point मैंने पताया जिस पर पच्चे ध्यान ने देते एक constant temperature और dimension यह नहीं लिखा तो हम स्लों गरत हो जाएगा सिर्व आप यह लिख रहे हो कि current flowing in the circuit is directly proportional to potential difference marks नहीं मिलेंगे आपको और एक constant है वी और I के respect में आप V को जितना मरजी change कर लो आए को जितना मरजी change कर लो आर चेंज नहीं होगा इसका मतलब R is a constant with respect to V and I यानि V और I की value को आप जितना मरजी change कर लो V और I की value को जितना मरजी आप बदल लो R की value पर कोई फरक नहीं पड़ेगा R की value बाकी factors पर depend करती है उसके उपर पढ़ा जाएगा पढ़ा जा चुका है लेकिन हाँ R एक constant V और I के respect में but the most important part जहां पर सबसे ज़्यादा गलती होती है वो क्या है V proportional है I के यानि कि V is equals to R I है ठीक है अब अगर मैं V और I का एक graph plot करता हूँ मालों यहां पर मैं V बनाता हूँ और यहां पर I बनाता हूँ तो सबसे पहले बात तो graph की जो शुरुवात होगी वो कहां से होगी origin से because अगर मैं I को zero करता हूँ तो V zero हो जाएगा या V zero करता हूँ तो I zero हो जाएगा तो graph की शुरुवात हो जाएगी origin से and graph is linear और वो सीधा आगे चला जाएगा उबसे बात है जब आप बड़े होंगे आप जानेंगे दुनिया में दो प्रेकार के सबस्टांस होते हैं ओमेक नौन ओमेक ओमेक वो ऑम सलाफ फॉलो करते हैं उनके लिए graph ऐसा होता है जो नहीं फॉलो करता है अभी के लिए आपके लिए सब के लिए graph ऐसा है तो graph बन गए linear but इसमें सबसे important बात क्या है सबसे important बात है कि अगर मैं इस graph का slope निकालता हूँ slope का मतलब होता है height upon my base तो इस से तो मुझे R मिल जाएगा लेकिन ये तो आप कोगे सर हमें आता है ये तो नॉर्मल बात है लेकिन जो आप सबसे ज़ादा ध्यान नहीं देते जिस बात पे वो ये है कि अगर ये ही सेम ग्राफ V और I के बजाए बनाया जाए I और V के बीच में Because भाई साहब ऐसाने कुछ किताबों में ही बोर्ड के एग्साम में भी यही ग्राफ सेम V और I के बजाए I और V के respect में भी दे दिया जाता है यही ग्राफ V और I के respect में अगर X एकसेस पे क्या है आए और Y एकसेस पे क्या है V तो स्लोक से हमें आर में जाएगा लेकिन अगर x-axis पे v आ गया और y-axis पे आया गया तो graph की shape तो same रहेगी because graph linear है इसका एक slope है graph की shape exactly same रहेगी shape पे कोई फरक नहीं परता हाँ मालो graph कुछ ऐसा होता non-linear होता तो वहाँ जाके वो graph ऐसा हो जाता मतलब वह graph की shape बदल जाती बर linear graph में अगर मैं x-axis और y-axis में कुछ भी बदलता हूँ तो फरक नहीं पड़ता है shape में लेकिन सबसे important बात इस case में जो graph का slope है वो r नहीं रहेगा वो 1 by r हो जाएगा क्योंकि आपने यहां पे i by v कर दिया है v by i नहीं है तो इसके उपर question कैसे आते हैं इसके उपर question आएंगा आपको graph बना होगा दो graph दे रखे होंगे let us suppose चलो एक question नहीं कर लेते हैं भई जैसे मान लो यहां पे हमारे पास यह आपको दियान से देखना होगा कि यहां पर क्या दे रखा है है पटर कर संफे संबार्प में आएगा है ही आएगा नहीं आएगा नहीं आISA ना कि कि क्यों नहीं आएं कि और है यह इंग और ही आए आप पता साफ दिख रहा होगा एक सलोब जादा और बी आये के मिलता है आप देख सकते हो कि A का जो सिलोप है सिलोप A का जादा है सिलोप B से और अगर A का सिलोप जादा है तो रेजिस्टेंस भी A का जादा हुगा B से लेकिन यही सेम ग्राफ अगर बच्चो ऐसा दे रखा होता यही ग्राफ में यहां पे I दे रखा होता और यहां पे V दे रखा होता और यहां पे A और B दे रखा होता तो जल्दी से कमेंट सेक्शन पे अंसर दे दो कि किसका resistance जादा होगा resistance A और resistance B में किसका resistance जादा होगा comment section पर answer है तो खटाक से जल्दी से ohms log कहता है constant temperature और dimension पर अगर आपका voltage B है current I है तो वो दुनों directly proportional होगे जितना जादा voltage आप बढ़ाओगे voltage का मतलब एक प्रकार से धका है voltage का मतलब एक प्रकार से लाद मारना है तो जितनी जाद ताकस से लाद मारोगे electron उतनी जाद ताकस से flow करेगा और current बढ़ जाएगा वो basic बात है बट ये वाली बाते हैं जिन पर आप ध्यान नहीं देते बच्छों आप पताओ जल्दी पताओ टिक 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 शुरू होगे गड़ी में अब इस हिसाब से बताएं अगर तो पहली बात तो किसका slope जादा है इस बार अब वसी बात है slope A का ही जादा है slope A का ही जादा है slope B से बस फरक ये है कि इस बार slope इस बारे case में तो slope R के बराबर था लेकिन इस वाले केस में जो स्लोप है वो one by r के बराबर हो जाएगा और one by r मतलब जिसका स्लोप जादा होगा उसका resistance कम हो जाएगा तो a का स्लोप अगर जादा है तो a का resistance जो है बच्चो वो कम हो जाएगा तो ultimately the point is कि यह दो चीज़े हैं जिन पर हम लोग ध्यान नहीं देते हैं और मेरे और यकीन मानिएगा इस concept under 10 minutes को मजाक्न मत लीजेगा आपका एक नंबर पक्का हो रहा है है मैं से लिखित में ले लो आपका एक नंबर मैंने आज पक्का करा दिया concept and time नेट में एक नंबर आपका confirm करा दिया पक्का करा दिया तो बस टेंथ का crash course हमारा शुरू हो गया है शुरू होने वाला है थर्टीन तो अप दिसमबर से link वेगा यहां पर आप पर आपको जाके course purchase करना पड़ेगा हमारा science and fun का आप भी आ गया इनकेस आप नहीं जानते तो और थर्टीन दिसमबर से ताबर दोर तरीके से हम लोग offline touch के साथ live classes mock test जैसे हमारा slivers खतम होगा उसके बाद mock test साथ-साथ mock test and all बहुत सबको शुरू हो जाएगा बहुत बढ़िया तरीके से crash course प्लाइन किया है बहुत ही कम क्यमत पर मिलते हैं thank you so much thank you